Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे हम लोग आज के शो में crypto market के न्यूज़ के बारे में। तो फ्रेंड्स जैसे कि आए दिन crypto से रिलेटेड market में कुछ अच्छी न्यूज़ आती हैं तो कुछ बुरी भी न्यूज़ आती है, मतलब पॉजिटिव निगेटिव दोनों टाइप की न्यूज़ आते रहती हैं। तो उसी तरह से आज के दिन भी कुछ पॉजिटिव कुछ निगेटिव न्यूज़ हैं, जिसमें से जितने भी जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ होंगे सबको हम लोग कवर करेंगे। तो चलो फ्रेंड्स सबसे पहले देखते हैं market के सेंटीमेंट को। तो बात करें फियर एंड ग्रीड इंडेक्स के बारे में, तो फ्रेंड्स ये जो मीटर है आपको एक काफ़ी टाइम बाद इस रेंज में देखने को मिला है, जो कि यहाँ पे थर्टी दिखा रहा है। जबकि कल के दिन की बात करें तो कल फ्रेंड्स ये जो मीटर था आपको फिफ्टी टू पर था। तो इसका भी रीज़न आप फिलहाल एक ऐसे भी समझ सकते हो कि दो तीन दिन से market तो आप देख ही रहे हो कंडीशन क्या है, कंसोलिडेट हो रहा था और लगातार नीचे थोड़ा थोड़ा डाउन हो रहा था, तो उस कारण से भी हो सकता है। तो चलो फ्रेंड्स मतलब काफ़ी टाइम बाद आपको इस लेवल पे फिर से आया है आपको मीटर, और इससे पता चलता है कि market में जो है फिर से फियर देखने को मिल रहा है। तो चलो अब बात करते हैं ओवरऑल मार्केट कैप की। अभी के टाइम पे market में गिरावट है तो कितने परसेंट की है, और उसके बाद से जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज लगेगी सब पर हम लोग बात करेंगे। तो फ्रेंड्स बात करें अगर ओवरऑल मार्केट कैप की, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है वन पॉइंट नाइन जीरो ट्रिलियन। वहीं पर अगर गिरावट की बात करें तो बहुत ज़्यादा नहीं है, लगभग आप बोल सकते हो ढाई परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा अभी के टाइम पर गिरावट देखने को मिल रही है। तो चलो फ्रेंड्स अब न्यूज़ की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स पहली न्यूज़ की बात करें तो यहाँ पे है US law makers introduce bill to mitigate risk from El Salvador adopting bitcoin as legal tender. तो फ्रेंड्स यहाँ पे यूएस जो लॉ मेकर्स है, जो कि आपको कानून बनाते हैं, लॉ बनाते हैं, वो कुछ इंट्रोड्यूस किए हैं बिल, जिससे कि जो एल सल्वाडोर ने जैसा कि बिटकॉइन जो है उसे एक लीगल टेंडर अपने यहाँ करेंसी बना के रखा हुआ है, तो उससे जो होने वाले रिस्क है उसको ये लोग कम करने के लिए कुछ बिल जो है उसको इंट्रोड्यूस किया गया है। तो चलो फ्रेंड्स अब नीचे में थोड़ी सी डिटेल्स में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो जो लॉ मेकर्स हैं उन्होंने बिल को इंट्रोड्यूस किया है, जो कि एल सल्वाडोर जैसा कि बिटकॉइन को लीगल टेंडर के तौर पर अपने यहाँ अडॉप्ट कर रखा है, उसके जो रिस्क हैं उससे जो जोखिम है उसको कम कर सके। तो फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से वही बातें कही गई है कि एल सल्वाडोर जैसे कि बिटकॉइन को ऑफिशियल करेंसी बोला मतलब बना चुका है, तो इससे क्या होगा, opens the door for money laundering cartels and undermines US interest. तो फ्रेंड्स यहाँ पे कहने का मतलब है कि ये एक मनी लॉन्ड्रिंग का सोर्स जो है ये ओपन कर रहा है, यहाँ पे यूएस सीनेटर लोगों का ये कहना है। और साथ ही साथ जो यूएस के इंटरेस्ट है मतलब बाकी जो करेंसी की वैल्यू है उसको भी ये खतरा पहुँचा सकता है। इस तरह से यहाँ पे इनका कहने का मतलब है कि अंडरमाइन मतलब इसको एक तरह से कमजोरी दे रहा है, कमजोर कर रहा है। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग थोड़ा सा नीचे आते हैं, तो अब बात करते हैं बाकी और जो इसमें डिटेल्स मेन लगती है उसके बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेन मेन अब हाईलाइट हम लोग सीधे पढ़ते चलेंगे, उसी से बहुत सारी चीज़ क्लियर हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पे इन्होंने बोला है कि एल सल्वाडोर ने जैसे बिटकॉइन को अडॉप्ट करके उसे लीगल टेंडर अपने बनाया है, तो उससे क्या होती है, बहुत तरह की चिंताएं जो है वो बढ़ गई है। हमारे यहाँ जो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है, फाइनेंशियल इंटीग्रिटी है, उसको लेकर, जैसा कि यहाँ के जो आपको आ, क्या कहते हैं सीनेटर है उनका ये कमेंट है। तो चलो फिर सब थोड़ा सा और नीचे आते हैं, तो फिर से यहाँ पे कुछ हाईलाइट है उसको देखते हैं। तो El Salvador recognise bitcoin as official currency opens the door for money laundering cartels, जैसा कि ऊपर में ही ये हेडिंग के नीचे में मिला हुआ था, तो वही वाली बात फिर से यहाँ पे दोहराई गई है। तो चलो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा और नीचे आते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो है ये एल सल्वाडोर का यहाँ पे रिस्पॉन्स है, जैसा कि इन्होंने ट्वीट भी ये वाली की थी, आप यहाँ पे देख सकते हो, responding to the bill introduction, जैसा कि जो बिल इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है। तो एल सल्वाडोर जो प्रेसिडेंट है उन्होंने ये ट्वीट की थी जो कि नीचे में लिखा हुआ है, इन्होंने लिखा है ओके बूमर्स। तो चलो फ्रेंड्स इसको मैं आपको डायरेक्ट समझा देता हूँ पढ़ने से, पढ़ने के बजाय। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इनका बोलना है कि जैसे कि इनके जो क्षेत्र है, जैसे इनका जो देश है, इनका कहना है कि आपका यहाँ पे जीरो जीरो डिक्शन, मतलब हमारे सोवरेन पे इंडिपेंडेंट जो हम नेशन है इस पे आपका जीरो अधिकार, मतलब थोड़ा भी अधिकार नहीं है। उसके अलावा इनका कहना है कि हम आपके कॉलोनी योर बैकयार्ड और योर फ्रंट यार्ड, मतलब हम आपके ना तो अगल में है, ना तो आपके बगल में, ना तो आपके आगे है, ना तो आपके पीछे है, मतलब हम आपसे बॉर्डर से सटे भी नहीं है, मतलब आपके आसपास के पड़ोसी भी नहीं है। तो stay out of our internal affairs, इनका कहना है कि हमारे जितने भी आंतरिक मामले हैं, जो अपने हमारे घरेलू घरेलू मामले हैं, इससे आप दूर रहें। उसके अलावा है don't try to control something you can't control. Last में इन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि आप उस चीज़ को कंट्रोल करना बंद करो जो आप नहीं कर सकते हो। तो ये चीज़ इन्होंने किसके लिए बोली है, तो ये फ्रेंड्स इन्होंने बोली है बिटकॉइन को लेकर। तो चलो फ्रेंड्स लगभग जो ये एल सल्वाडोर का ये न्यूज़ था और यहाँ पे लिंक था यूएस लॉ मेकर के साथ, तो इसको मैंने बता दिया। अब साथ ही साथ और भी छोटे मोटे जो कुछ बड़े अपडेट जो मिलते हैं उसको हम लोग कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स इस वाली न्यूज़ को देखें तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये है कि यूएस का स्टेट है जो बोल रहा है कि वो चाहता है crypto को एक्सेप्ट करना, वो इस चीज़ में आगे बढ़ रहा है। तो यहाँ पे Colorado to accept crypto for tax payment this summer, इस गर्मी में ये टैक्स पेमेंट के लिए जो crypto को एक्सेप्ट करना चाहता है। तो चलो फ्रेंड्स इस न्यूज़ को थोड़ा सा नीचे में देखते हैं। तो यहाँ पे है कि यूएस स्टेट ऑफ कोलोराडो ये तैयारी कर रहा है किसको, तो cryptocurrency को एक्सेप्ट करने के लिए, किस पर्पज़ के लिए, टैक्स पेमेंट के लिए। ये कौन कहा, तो वहाँ के गवर्नर ने कहा। और यहाँ पे है कि उनका ये उम्मीद है कि वो जो ये जो समर है आने वाला, इस गर्मी में वो जो crypto को है एक्सेप्ट कर लेंगे। साथ ही साथ उन्होंने बोला कि आफ्टर टैक्स पेमेंट crypto जो होगी अदर थिंग्स जैसे कि ड्राइवर लाइसेंस और हंटिंग लाइसेंस में भी उपयोग किया जाएगा और इसमें वो लोग एक्सेप्ट करेंगे। तो चलो फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता है कि पिछले कुछ मंथ में रसिया से कुछ न्यूज आए थे जिस कारण से भी मार्केट क्रैश हुआ था। वहाँ को जो सेंट्रल बैंक था जो कि बोला कि आप रसिया में कि बैन हो जाएगा crypto वगैरह इस तरह से करके, फिर उसके बाद से रसिया से पॉजिटिव न्यूज़ भी आने शुरू हुए थे, फिर बीच बीच में निगेटिव भी आए। तो इस तरह से सिलसिला चलते रहता है। इंडिया से भी बहुत तरह के न्यूज़ आते हैं, अदर कंट्री से भी कभी अच्छी न्यूज़ आती है कभी, क्योंकि उस कंट्री में एक ही आदमी तो नहीं है जो हर न्यूज मतलब हर अपना स्टेटमेंट दे रहा है, वहाँ पे अलग अलग शख्सियत है। तो जिसके जैसे ओपिनियन है crypto को लेकर, जो जिस जैसे जिस नज़रिए से देखता है उस तरह से अपना ओपिनियन शेयर करता है। तो जिसको crypto पॉजिटिव वे में दिखता है वो पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिखाता है और वो रिपोर्ट शेयर हो जाती है, और जो निगेटिव वे में दिखता है वो अपना निगेटिव रिस्पॉन्स दिखाता है crypto को लेकर, देन वो निगेटिव रिपोर्ट फिर से शेयर हो जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो रिपोर्ट है आपको ये फाइनेंस मिनिस्टर जो है उनका यहाँ पे है, और ये क्या कह रहे हैं कि crypto को बैन करना ये क्या है, तो इंटरनेट को बैन करना रसिया में उसके बराबर ये मानते हैं। उसके अलावा फिर से यहाँ पे है कि says amid differences with central bank, जैसा कि सेंट्रल बैंक कुछ और ये कुछ और, तो कुछ डिफरेंसेज है इन दोनों के बातचीत या स्टेटमेंट में। तो थोड़ा सा नीचे में आते हैं, ज़्यादा नहीं, बस हल्का फुल्का देख लेते हैं, कुछ और अच्छी पॉइंट इसमें से निकल जाए तो उसे हम लोग देखते हैं, फिर उसके बाद से हम लोग बढ़ेंगे अगले न्यूज़ के लिए।
तो फ्रेंड्स जैसा कि अपने पहले कमेंट में ही जो कंट्री के मिनिस्टर हैं, जो कि फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने बोला कि जो cryptocurrency है ये इम्पॉसिबल है इसको बैन करना रसिया में। उसके बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे दिखा रहा है कि disagreement with the Russian monetary authority. तो फ्रेंड्स जैसे कि इन लोगों के बीच में कुछ बातचीत हुई जहाँ पे इनका जो सहमति है, असहमति यहाँ पे दिखाया गया और यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर ने पहले शुरुआती में ही ये वाली स्टेटमेंट दी। साथ ही साथ ये दोनों जो इंस्टीट्यूशन है, जैसे कि फाइनेंस मिनिस्टर जो मिनिस्ट्री है बैठा और ये यहाँ पे रशियन मॉनेटरी अथॉरिटी है, इन दोनों के बीच में जो आपसी सहमति होती है ना crypto रेगुलेशन को लेकर, ये अच्छे से बैठ नहीं पा रहा है, तालमेल ये लोग नहीं बैठा पा रहा है, यहाँ पे असफल होते हुए दिखाई दे रहा है क्योंकि दोनों के विचार अलग अलग हैं। एक बैन को लेकर फेवर में रहता है या एक को लगता है सब कुछ बैन करना चाहिए, तो वहीं दूसरे तरफ से ये लोग इनको लगता है फाइनेंस मिनिस्टर जो कि है कि crypto बैन नहीं हो सकता क्योंकि ये इंटरनेट की तरह है, तो इंटरनेट किस तरह से एक रिवोल्यूशन किया और अभी के टाइम पे बिना इंटरनेट के कुछ नहीं हो सकता। तो बस इस तौर पे इनका ये कहना है। तो फ्रेंड्स मुझे भी नहीं लगता कि अब इसमें और भी कुछ अब बात करने को है, क्योंकि अब इसी सारी न्यूज़ को ये लोग बहुत सारे मतलब अच्छे से एक्सप्लेन करके बताएंगे। और एक बार फिर से यहाँ पे थोड़ी सी बात है तो इसे थोड़ा सा देख लेते हैं। जैसा कि आपको पता है कि सेंट्रल बैंक क्या चाहता है, तो crypto को बैन करना चाहता है। और ये क्यों, तो इनका कहना है कि ये रिस्क क्रिएट करता है किसके लिए, तो सिटीजन्स के लिए, और फाइनेंशियल जो इंस्टीट्यूशंस है जैसे कि बैंक, उसको ये इन्फेक्ट कर सकता है। तो चलो फ्रेंड्स फिर से यहाँ पे it's the same as banning the internet which is impossible. और ये वाली किसकी लाइन है, तो ये वाली लाइन है फाइनेंस मिनिस्टर की। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग चलते हैं अगले अपडेट के लिए। तो फ्रेंड्स ये जो अपडेट है यहाँ पे कि लार्जेस्ट स्पेनिश crypto एक्सचेंज जो कि बिट टू मी है, उसने क्या किया है, तो ग्लोबल मतलब ग्लोबल गया किसके साथ, तो एयर ड्रॉप वाला जो इन लोग का इवेंट होता है उसके साथ। और यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि वन मिलियन पार्टिसिपेंट्स जो है सिर्फ और सिर्फ बहत्तर घंटे में, मतलब जैसे ये इवेंट शुरू हुआ उतने ही देर में ये लोग इतने पार्टिसिपेट कर गए। और यहाँ पे देख सकते हो ये कितना इसका टाइम पीरियड है, तो यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि पार्टिसिपेट कर सकते हो दस फरवरी फरवरी से शुरू हुआ है और ये सेकेंड मार्च तक चलेगा। और यहाँ पे कॉइन मार्केट कैप को लेकर भी ऊपर में बोला गया active on coin market cap. तो थोड़ा सा अगर डिटेल्स में बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे कॉइन मार्केट कैप इसलिए बोला गया था कि आप देख सकते हो participant through coin market cap, आप उसके थ्रू पार्टिसिपेट कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बोला गया था air drop is running nine February to second March, जैसे कि ऊपर में टेंथ फरवरी था। उसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से इसी के बारे में कुछ कुछ थोड़ी थोड़ी डिटेल्स है जो कि ज़्यादा जरूरी नहीं है, जो मेन चीज़ थी मैंने बता दिया। तो चलो अब देखते हैं अगला न्यूज। तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने इस वाले न्यूज़ के बारे में भी आपको बताया था कि जैसे जो कनाडा में जो फ्रीडम कॉन्वॉय प्रोटेस्ट चल रहा है, जैसे कि ट्रक ड्राइवर वगैरह जो crypto के जरिए जो उनकी फंडिंग वगैरह हो रही है, और वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने बोला कि इस प्रोटेस्ट को रोकने के लिए उनको जो कुछ भी करना पड़े वो करेंगे। तो यहाँ पे फिर से उसी प्रोटेस्ट को लेकर नई रिपोर्ट आई है, जहाँ पे ये है कि कनाडियन जो पुलिस है उन्होंने crypto वॉलेट जो कि फ्रीडम कॉन्वॉय प्रोटेस्ट से रिलेटेड है, मतलब जो उसमें शामिल है उस तरह के कुछ कुछ इन्होंने ट्रैक करके उसको फ्रीज किया है, crypto वॉलेट्स को फ्रीज किया गया है। और साथ ही साथ इन्होंने ये कसम खाया है कि ये जो ओटावा है ये पूरी तरह से फिर से ले लेंगे, मतलब कि जैसे कि ये जो प्रोटेस्टर हैं ओटावा क्षेत्र में ही होंगे, तो इनका कहना है कि उस क्षेत्र को फिर से ये अपने कब्जा में ले लेंगे, मतलब प्रोटेस्टर से आज़ाद करा लेंगे। तो चलो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा नीचे अगर आए तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो जो कनाडा के नेशनल पुलिस है उसने लेटर सेंड किया है crypto exchange sorry crypto currency exchange को और आस्क किया उनसे कि थर्टी फोर जो crypto एड्रेस है जो कि कनेक्टेड है किससे, तो फ्रीडम कॉन्वे प्रोटेस्ट से, तो under the emergency act recently जो कि इमरजेंसी एक्ट वहाँ पर लगाया गया था प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, तो वो थर्टी फोर एड्रेस को फ्रीज कराया गया है बोलकर। और यहाँ पे है कि बैंक को इस तरह से लेटर भी भेजा गया है, मतलब जैसे कि crypto एक्सचेंज को भी भेजा गया तो उस तरह से बैंक को भी यहाँ पे भेजा गया है। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स ये जो न्यूज़ है ये फिर से रसिया के तरफ से ही न्यूज़ है, जैसे कि एक और जो रसिया की तरफ से न्यूज़ था तो ये ही दोनों अच्छी न्यूज़ थी। जैसे कि यहाँ पे माइनर्स को लेकर है और वहाँ पे crypto को आ, मतलब इंटरनेट से कंपेयर करके जो फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला कि आप इसको बैन नहीं कर सकते, ये इम्पॉसिबल है बैन करना, तो जो उसके खिलाफ वो खड़े थे। और वहीं एल सल्वाडोर की तरफ से जो मैंने न्यूज़ बताया वो भी एक पॉजिटिव अपडेट थी, जिसने अमेरिका को साफ साफ से मतलब करारा झटका दिया कि भाई आप लोग हमसे दूर, हमारे देश से दूर रहें, आपका इससे कोई लेना देना नहीं, हम अपने आंतरिक मामला अपना खुद सुलझा सकते हैं और जो भी हमको करना है हम करेंगे और आप हमारे मतलब मामलों में दखल देना बंद कर दें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि रसिया के जो इकोनॉमिक मिनिस्टर हैं इन्होंने क्या बोला, तो ये चाहते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी रेट जो है माइनर्स के लिए उसके लिए एक्सेप्टेबल, मतलब कुछ ऐसा एक्सेप्टेबल बनाया जाए जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव ना हो और बहुत ज़्यादा सस्ता और बजट में भी ना हो, मतलब एक ऐसा हो जो कि आराम से माइनर्स दे सकें और इनकरेज मतलब करने का यहाँ पे बात किया जा रहा है कि जैसे कैसे हम लोग इंडिया में crypto टैक्स इतना ज़्यादा रख दिया गया कि मतलब पूरी तरह से कंप्लीट वे में डिस्करेज किया जा रहा है, अप्रोत्साहित किया जा रहा है। मतलब नए नए जो यूथ हैं, आप समझ रहे हो कि हम लोग को भी अगर एक अप्रैल से वो लागू हो जाता है और सच में उसको उसके बारे में ये लोग रिड्यूस करने का नहीं सोचता है, वैसे ही कंटिन्यू करता है, तो फिर बहुत ही ज़्यादा जो जिस तरह से इंडिया ग्रोथ किया crypto फील्ड में, crypto market में जितनी पकड़ मजबूत करते गया, जितना अभी सेकेंड नंबर के लेवल पे इंडिया चल रहा है crypto market में इन्वॉल्वमेंट्स को लेकर, तो उसी तरह से फिर से ये डाउन होता हुआ दिखेगा। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बात करते हैं, तो इसी चीज़ को फ्रेंड्स यहाँ पे इन्होंने फिर से डिटेल में बोली है कि ये सजेस्ट क्या की है कि जो crypto माइनिंग है उसको अलाउ करना चाहिए एनर्जी रिच रीजन्स के लिए और माइनर्स को क्या प्रोवाइड करना चाहिए, तो इनएक्सपेंसिव इलेक्ट्रिसिटी। तो बस जो मैंने बात ऊपर में कही थी वही बात आपको नीचे में देखने को मिल गई। साथ ही साथ जो डिपार्टमेंट है उसने ये भी कहा कि legalise the industry and utilise Russia strength as mining destination. तो मतलब माइनिंग डेस्टिनेशन, डेस्टिनेशन के लिए जो रसिया का स्ट्रेंथ है उसको और यूटिलाइज किया जाए, साथ ही साथ इस इंडस्ट्री को लीगलाइज किया जाए और इनएक्सपेंसिव जो इलेक्ट्रिसिटी है उसको प्रोवाइड किया जाए और उस रीजन में जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी रिच है, इलेक्ट्रिसिटी की भर, मतलब भरमार पड़ी हुई है, वहाँ पे इनको मौका दिया जाए। तो चलो फ्रेंड्स, अब अगर आपको सारी वीडियो, क्योंकि मैंने इस एक वीडियो में जो कि 10 से 11 मिनट की गई है, लगभग लगभग 6 से 7 जितने इंपॉर्टेंट न्यूज़ थे अभी के टाइम पर, क्योंकि मैं जब भी वीडियो बनाता हूँ न्यूज़ पे, जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ उस करंट पीरियड में रहती है उन सभी को मैं इंक्लूड कर देता हूँ, किसी को छोड़ता नहीं हूँ। तो वीडियो जरूर पसंद आएगी तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।